हलो एम्रीवन कैसे हो आप रो और आप लोग को यह बलून देख रहे होंगे तो क्या होने वाला इस बलून का किसी का बर्ड़े है तीनों बच्चों में से या फिर कोई आने वाला है तो आप लोग सोच कर चरूर बतायेगा बाकि आप लोग को लाश्ट वीडियो तक तो पत बस फिर इसके बाद यहां पे न जो गरू लगवाने के लिए पहिया भुलवाया था न तो उन्होंने बोला रिवन भी लगा देते तो मैं और ममी बैटी हुए थे तो आमने बोला चलो ठीक है आप रिवन लेका रहा हो जो तक हमनों कुछ और भी काप कर लेते हैं तो वह कपड़े तो कापी करस हो रहे थे तो मैंने मुला चलो इसा को मैं प्रस करके पहना देती हूं नु कप्रे ही ते यहां पर प्रस करने के लिए लग गई थी और ममी एपीछे से अपी निकली ही ठीए कुछ कुछ पुल गी थी नी तो वापस वह समान ले ने गई थी तो यह ह काफल मां मम gobierno गयी नेचे और म ममे तो यह ही था है कि वह समेख सब्सक्राइब ना यूं कुके है टाकि चावल कर झाल साख शक्राइक कर लिए थे और इसके बाद ने क्या था हमें नीचे मतलब बेकॉम ली ख रही थे और मैंने यहां पर क्लीम किया है अच्छली क्या था रफ़ लों फूले थी और फिरकाए वह वो बचाते है था तो इसका पुषणा सा हु़रा था तो मैंने प्लीम किया और रामा क माम में रेकर तो वेलकॉम तो बनता है तो यह सो रही थी तो हम देना नेचे से उपर बुला लिया था देदी को और यहां समय उसके न अभी उसकी आती कर आता है उसकी पूल कर ली थी कर दो बनता है उसकी आता है उसकी आता है नानो भी बहुत जाता है एक्साइटेड थे को हमें वीडियो बनाती है और नानो निवी ना मतब की छोटी सी बुडिया को लेने के लिए बहुत जाता है एक्साइटेड थे फिर मैंने दीदी किसे बूला था पराम से देना निवी को क्योंकि निवी को हम डामा को भी नहीं देते है अभी क्योंकि बहुत चूटी है निवी अभी बच्चुक्ली में लेक नहीं है लेकिन नानू बहुत अच्छे से ले लेती और वो रही थी ममा आप मत खिलाओना मुझे लो पता है आप ओको जब से रामा मुझे लग रहा था रामा कब इतना चोटा था ही नहीं क्योंकि ना बढ़ा हो गए न तो छोटे बच्चों को लेने मैं असा लगता कि रामा कि हाँ पर चलाने के आदत होती है और जब वो कहीं जाते हैं आते हैं ट्रॉबल करते हैं तो सारा टाइम गोदी में रहते हैं इसलिक बहुत जादा परिशान से हो जाते हैं हमें पता रहता है कि वो हमारी गोदी में हैं कहां से ठाक होंगे बट वो बहुत जादा ठक जाते हमसे भी ज़्यादा थक जाने है अच्छा कई लोग ने कॉमेंट किया था किसी ने किया था कई लोग ने ही किसी ने किया था मुझे नाम नहीं मालूं दियान नहीं मिन्स कि रामा कितने घंटे सोता है annex कोई timing ऐसा fix नहीं है वह अगर 8 बज़े उठता है वह साडहीज 10 बज़े तक है राउंड प्लवी तक है कितने देह तक सोता कोई इसका टाइमिंग नहीं है कभी 10 मिट में उड़ जाता है कभी आदे गंटे में उड़ जाता है और फिर उसके बाद वो नहीं सोता है तो मेरा बेबी तो नहीं सोता है जादा और अगर आपका बेबी 10 गंटे सोता है तो वो बहुत ज़्यादा सो रहा है इसमें कोई हैटेक वाली ब और मैंने आवया को तयार कर दिया है कपे पहना दिये और भी पहना रही थी परता है बहुट छोटी छोटी पेल थी ना तो मुझे दर सा लग रहा था तो से पैल पहनाने में जैसे तैसे करके उससे पैल पहनाया और बस यहां पे न हमने महाली में जो आंटियां लोग है न मतलब जो लीडीज है तो उन्हें हमने इन्वाइट किया था दहरी पूजन के लिए तो दीदी अभी रडी होकर आएंगी और यह तेयार हो गए थी तो फिर उसके बाद सारी ल गेरू होता है न कथे कदर का वो डालेंगे मैं आप लोको दिखाती हूं और सब लोग आएंगे तो सब लोग बैठेंगे उनके लिए भी हमने नाजता बगारा बनवा के रखा है मंगवा कर रखा है मिन्स तो आप लोग बने रहें इसके वीडियो के साथ सू फ्रेंड से सब तैयारिया हो रही थी और सब लोग आ चुके थी तो मैंने उनको पानी फगरा ला कर दी और जब यह पूजा हो रही थी ना पूजा क्या मतलब यह जो बीच में हो रहें ना इसे दीदी साथ बार क्रॉस करेंगी और फिर उसके बाद भाय का टीका होता ह हैं घर पर तो उनका टीका हो जाएगा और वह और आवया का टीका कर देंगे बस इतना होता है इसलिए हमने सब को बुलाया तो नास्ता बगरा भी तो जरूरी है तो मैं यह प्लेट में समोसे लड़ो और मीठा बगरा नम्कीन बगरा हमने सब पहले से कट तकर के रख लिय जाता और रामक वमने खेलने के लिए बाहर बेज दिया था ताकि उसके दात आ रहे है तो थोड़ा जादा परिशान हो जाता है और फिर मैं यहां ले गई सब के लिए नास्ता जब तक ही नास्ता सब हमारे परिबार की ही लीडी से बैटी हुए थी और यहां पे ना भईय देगी ने बहिया का टीका किया था और बहिया ने छुटकू का टीका की वैसे तो आप लोगों को पता है इसका नाम आप्तिया है एक्शली में रामा रामा बोलती है तो मैंने इसका नाम भ्रेमी रखा हुआ है और अगर यह वीडियो पसंद आए तो प्लीट लाइक करना और शबस्क्राइब कुना बाई बाई बाई